बच्चों, आज हम पढ़ेंगे class 6 हिंदी बसंत के अंतर्गत चैप्टर नंबर 10 कविता Jhansi ki Rani. इसकी लेखिका यानी कि कवयित्री हैं सुभद्रा कुमारी चौहान। तो बच्चों आइए देख लेते हैं Jhansi ki Rani कविता के प्रश्न उत्तर। तो यहाँ पर पहला प्रश्न आपके लिए, किंतु कालगति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई, इस पंक्ति में किस घटना की ओर संकेत है? तो आपका उत्तर होगा, इस पंक्ति में झांसी के राजा और रानी लक्ष्मीबाई के पति गंगाधर राव की आकस्मिक मृत्यु और रानी के विधवा होने से सारी खुशियों के शोक में बदलने की ओर संकेत किया गया है। इसके बाद यहाँ पर दूसरा प्रश्न आपके लिए, किंतु कालगति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई, काली घटा गिरने की बात क्यों कही गई है? तो उत्तर होगा, इस पंक्ति का प्रयोग कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान ने इस संदर्भ में किया है कि जिस प्रकार काली घटाएं गिरकर सूर्य को ढक लेती हैं और उससे प्रकाश की, उसमें जो है प्रकाश की कमी हो जाती है, उससे जो है प्रकाश की कमी हो जाती है, वैसे ही रानी लक्ष्मीबाई के पति गंगाधर राव की आकस्मिक मृत्यु हो जाने के कारण रानी के जीवन में खुशियों की कमी हो गई और दुख के काले बादल उमड़ने लगे। राजा की मृत्यु के कारण रानी असमय विधवा हो गई और साथ ही राजा की अपनी संतान न होने के कारण अंग्रेजों को झांसी पर कब्जा करने का मौका मिल गया था। इसके बाद आइए आप देखें तीसरे प्रश्न का उत्तर। और तीसरा प्रश्न, कविता की दूसरी पंक्ति में भारत को बूढ़ा कहकर और उसमें नई जवानी आने की बात कहकर सुभद्रा कुमारी चौहान क्या बताना चाहती है? तो आपका उत्तर क्या होगा? हमारे भारतवर्ष के गुलाम होने के कारण एक तरह से चारों ओर मायूसी वाला वातावरण बन गया था। भारतीय वीरों का साहस कमजोर हो गया था। सभी अपने को असहाय महसूस करने लगे थे। ऐसा लगता था मानो सारा देश ही बूढ़ा हो गया है। परंतु ऐसे बोझिल वातावरण में Jhansi ki Rani के आने से देश में एक नए उमंग का वातावरण बन गया, मानो एक नई जवानी का संचार हो गया हो। अर्थात लोगों में संघर्ष की नई भावना जागृत हुई। एक बार लोग पुनः स्वतंत्रता प्राप्ति की ओर प्रयत्न करने लगे। यही बात सुभद्रा कुमारी चौहान उपयुक्त पंक्ति द्वारा बताना चाहती है। इसके बाद अगला प्रश्न आपका तीसरा प्रश्न, Jhansi ki Rani के जीवन की कहानी अपने शब्दों में लिखो और यह भी बताओ कि उनका बचपन तुम्हारे बचपन से कैसे अलग था। तो आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, Jhansi ki Rani का नाम लक्ष्मीबाई था। बचपन में उन्हें सब छबीली नाम से पुकारा करते थे। वे अपने पिता की इकलौती संतान थी। वह कानपुर के नाना साहब की मुँह बोली बहन थी।
लक्ष्मीबाई बचपन से ही वीर और साहसी थी। लक्ष्मीबाई का विवाह झांसी के राजा गंगाधर राव से हुआ, परंतु राजा की आकस्मिक मृत्यु से रानी के ऊपर संकटों के बादल मंडराने लगे। अंग्रेज सरकार राजा की निसंतानता का लाभ उठाकर झांसी पर कब्जा करना चाहते थे, परंतु रानी ने इसका पुरजोर विरोध किया और अंग्रेजों को कड़ी टक्कर दी। लक्ष्मीबाई का बचपन अन्य बच्चों से भिन्न था। उनकी उम्र के बच्चे खिलौने से खेलते थे, परंतु उनके खिलौने बर्छी, ढाल, कृपाण जैसे हथियार थे। वह बचपन से ही नकली युद्ध का खेल, शिकार करना, दुश्मनों के लिए चक्रव्यूह की रचना करना आदि युद्ध से संबंधित खेल ही खेला करती थी। इस प्रकार उनका बचपन हम बच्चों से भिन्न था। हम बच्चे हथियारों से नहीं बल्कि वीडियो गेम्स, कंप्यूटर, सेल या बिजली वाले खिलौने से ज़्यादा खेलते हैं। तो बच्चों, आप इस प्रकार से इसका उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद आइए जान लेते हैं यहाँ पर चौथा प्रश्न और उसका उत्तर। वीर महिला की इस कहानी में कौन कौन से पुरुषों के नाम आए हैं? तो उत्तर होगा, इस कहानी में वीर शिवाजी, नाना धुंधु पंत, पेशवा तात्या टोपे, अजीमुल्ला, अहमद शाह मौलवी, ठाकुर कुंवर सिंह, सैनिक अभिराम आदि अनेक वीर पुरुषों के नाम आए हैं। और पांचवा प्रश्न है, कविता में किस दौर की बात है? कविता से उस समय के माहौल के बारे में क्या पता चलता है? तो उत्तर होगा, कविता में स्वाधीनता संग्राम के प्रथम दौर की बात है। कविता से उस समय के माहौल के बारे में यह पता चलता है कि अंग्रेजों ने धीरे धीरे से अपना साम्राज्य हमारे देश में फैला लिया था। उस समय भी हमारे देश में स्वतंत्र होने की भावना के बीच फूटे जरूर थे, परंतु संगठन का अभाव, राजाओं की स्वार्थ प्रवृत्ति, आपसी फूट आदि के कारण हमारा आंदोलन सफल न हो पाया। ऐसे विषम वातावरण में भी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और कुछ अन्य वीरों ने स्वतंत्रता की चिंगारी को सुलझाने का सुलगाने का अभूतपूर्ण प्रयास किया। इसके बाद छठा प्रश्न है, सुभद्रा कुमारी चौहान लक्ष्मीबाई को मर्दानी क्यों कहती है? तो उत्तर होगा, झांसी की रानी ने झांसी की रानी के एक महिला होते हुए भी उसमें पुरुषोचित यानी कि पुरुषों के समान गुण, साहस, वीरता, युद्ध कला में निपुणता, निडरता आदि गुण विद्यमान थे। उन्होंने युद्ध भूमि में अंग्रेजों के दांत खट्टे कर दिए थे। उनकी वीरता का लोहा भारतवासियों के साथ अंग्रेजों ने भी माना था। इसलिए कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान ने लक्ष्मीबाई के ऐसी अभूतपूर्व साहस, शौर्य और वीरता का परिचय कराने के लिए मर्दानी शब्द का प्रयोग यहाँ पर किया हुआ है। इसके बाद सातवां प्रश्न है, बर्छी, कृपाण, कटारी उस जमाने के हथियार थे। आजकल प्रयोग में लाने जाने वाले हथियारों के नाम लिखो। तो आजकल तकनीकी क्षमता से सुसज्जित उत्तर आपका होगा, आजकल तकनीकी सब क्षमता से सुसज्जित अत्याधुनिक हथियार जैसे बंदूकें, टैंक, तोप, मिसाइल, बम, पनडुब्बी, हवाई जहाज, समुद्री जहाज, परमाणु अस्त्र आदि का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद बच्चों आठवां प्रश्न है, लक्ष्मीबाई के समय में ज़्यादा लड़कियां वीरांगना नहीं हुई थी।
नहीं हुई, क्योंकि लड़ना उनका काम नहीं माना जाता था। भारतीय सेना में अब क्या स्थिति है पता करो। तो आपका उत्तर होगा, आज हमारी भारतीय सेना में तीनों सैन्य दल, जल, थल और वायुसेना में हमें लड़कियां दिखाई देती हैं। आज वे इन सेनाओं के उच्च पदों पर कार्यरत हैं। इस सब के बावजूद अभी भी सेना में लड़कियों की संख्या बहुत कम है। हालांकि वे वीरांगनाएं वीरतापूर्वक देश की सेवा कर रही हैं। तो इस प्रकार से बच्चों यहाँ पर यह है आपके आठवें प्रश्न का उत्तर, जो कि आप अपनी नोटबुक में नोट करके अच्छे से याद भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ हमारे ये प्रश्न जो है ख़त्म होते हैं यहाँ पर। तो बच्चों आज के लिए इतना ही काफ़ी है।